हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। दोस्तों देखिए मेरे पास एक डीडी फ्री डिश दोस्तों रिपेयरिंग होने के लिए आया है और दोस्तों इसमें जो है क्या फॉल्ट है चलिए आप लोग को जो है एक बार दिखा देता हूँ। दोस्तों ये जो है हमारा ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। इसमें दोस्तों कुछ भी हमारा जो है डिस्प्ले नहीं आ रहा है। चलिए दोस्तों एक बार जो है आपको ऑन करके दिखाता हूँ मैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं इसमें जो है एसी इन कर चुका हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पे जो है मैं आपको लोगों को जो है दिखा दे रहा हूँ। दोस्तों देखिए इसको जो है मैंने ट्रांसफार्मर से बनाया है, तो दोस्तों ये मेरे को जो है करंट भी नहीं लगता, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये हमको जो है डेढ़ सौ वोल्टेज के करीब दोस्तों मेरे को जो है बना के दे रहा है, ठीक है। चलिए एक बार जो है मैं इसका वोल्टेज जो है चेक करा देता हूँ आप लोग को। तो दोस्तों देखिए मल्टीमीटर का आपको जो है एसी रेंज पे रखना है, ठीक है। और दोस्तों देखिए एक प्रॉक्स को मैं जो है अपना पकड़ लेता हूँ, देखिए, और दूसरे प्रॉक्स को यहाँ पे ध्यान दीजिए। दोस्तों देखिए हमारा जो है एक सौ चौवन वोल्टेज मतलब डेढ़ सौ वोल्टेज के करीब है, ठीक है। इतना में दोस्तों हमारा जो है डीटीएच प्रॉपर ऑन हो जाता है। तो दोस्तों देखिए मेरा जो है डीटीएच यहाँ पे जो है ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। दोस्तों देखिए इसको भी ऑन ऑफ कर रहा हूँ तो ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसको जो है पावर ऑफ करता हूँ और दोस्तों इसको जो है ओपन करता हूँ और आप लोग को जो है दिखाता हूँ इसमें दोस्तों फॉल्ट क्या है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए इसको जो है मैं ओपन कर दिया हूँ और दोस्तों देखिए ये हमारा जो है डायरेक्ट सोल्डिंग है यहाँ पे, यहाँ पे देखिए। चलिए इसमें जो है पावर देता हूँ और दोस्तों यहाँ पर भी जो है एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा दोस्तों वोल्टेज प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर भी हमको जो है स्पार्क का मिल रहा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों आउटपुट में हमको जो है कुछ भी वोल्टेज देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों क्या करेंगे, फर्स्टली यहाँ पे जो है दोस्तों वोल्टेज जो है चेक करेंगे कि हमारा जो है बन रहा है कि नहीं बन रहा है कुछ, ठीक है। तो दोस्तों उसके लिए क्या करेंगे, देखिए मल्टीमीटर को मैं जो है 200 दोस्तों डीसी रेंज पे रखा हूँ। अब दोस्तों चलिए एक बार जो है एसी आ रहा है कि नहीं आ रहा है उसको जो है देख लेते हैं। दोस्तों देखिए हमारा जो है एसी प्रॉपर इन हो रहा है, ठीक है इसमें। अब चलिए दोस्तों इसमें जो है हम डीसी जो है चेक करेंगे। तो दोस्तों एक को जो है मैं देखिए बॉडी अर्थिंग पे लगा दिया और दोस्तों यहाँ पे जो है चेक करेंगे। दोस्तों मल्टीमीटर पे फॉलो कीजिएगा। तो दोस्तों देखिए मल्टीमीटर पे हमको जो है कुछ भी वोल्टेज दोस्तों देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। देखिए इसका मतलब है कि दोस्तों हमको जो है सप्लाई जो है नहीं बन रहा है, ठीक है। तो चलिए मैं क्या करूँगा, इसको दोस्तों ओपन करता हूँ और आप लोग को जो है दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं इसको जो है ओपन कर दिया हूँ और दोस्तों देखिए बैक साइड से, दोस्तों देखिए बैक साइड से हमको जो है कुछ भी प्रिंट दोस्तों जला हुआ नहीं दिख रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि दोस्तों इस साइड हमारा जो है कुछ ना कुछ फॉल्ट है, ठीक है। तो चलिए ये वाला जो है बोर्ड को मैं दोस्तों साइड पे जो है रख देता हूँ, ठीक है। और चलिए इसमें जो है पावर देते हैं और दोस्तों चेक करेंगे। दोस्तों सबसे पहले चलिए ये वाला जो है देख लेते हैं हमारा जो है फ्यूज सही है कि कैसे। दोस्तों देखिए हमारा जो है फ्यूज यहाँ से ख़राब हो चुका है, ठीक है।
ये देखिए दोस्तों ये हमारा जो है फ्यूज जल चुका है, ठीक है। यहाँ से दोस्तों देखिए अगर जो है आपका फ्यूज ख़राब हो तो दोस्तों उस कंडीशन में ये जो है बिना वजह से दोस्तों ख़राब नहीं होता है, ठीक है। कुछ ना कुछ दोस्तों इसमें जो है फॉल्ट आगे होगा, इस कारण से दोस्तों ये हमारा जो है ख़राब हुआ है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फर्स्टली क्या करेंगे दोस्तों, ये वाला जो है कॉइल चेक करेंगे और दोस्तों हम जो है डायोड को जो है चेक करेंगे, ठीक है, फर्स्ट। और दोस्तों उसके बाद देखेंगे कि हमको जो है फॉल्ट कहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। दोस्तों स्टेप बाय स्टेप इसको जो है फॉलो करते जाइए, ठीक है। तो दोस्तों मल्टीमीटर को आपको जो है सीधा कंटिन्यूटी मोड दोस्तों बजर मोड पे आपको जो है सेट करना है, ठीक है। देखिए इस प्रकार से। और दोस्तों आपको जो है यहाँ से शॉर्ट करके एक बार जो है देख लेना है, आपका जो है जीरो जीरो पे आना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मेरा जो है एक पे आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दोस्तों इसमें जो है चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये हमारा जो है दोनों देखिए एसी इन का दोस्तों पॉइंट है, ठीक है। ये जो है हमारा सोल्डिंग छोड़ दिया, चलिए सोल्डिंग को हटाइए। अब दोस्तों देखिए ये वाला जो है हमारा इस साइड जो है मतलब एक फ्यूज के माध्यम से दोस्तों आया है, ठीक है। तो दोस्तों हमारा जो है फ्यूज तो ख़राब हो चुका है, तो चलिए हटाइए, उससे जो है मतलब नहीं है। अब दोस्तों आगे चेक करते हैं। दोस्तों देखिए ये वाला जो है टर्मिनल पे मैं चेक कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हमको जो है शॉर्टिंग देखने को मिल रहा है, ठीक है। मल्टीमीटर पे दोस्तों देखिए सात ओम का दोस्तों रीडिंग शो हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि दोस्तों हमारा जो है शॉर्ट हो चुका है आगे का। अब दोस्तों यहाँ पे जो है चेक करेंगे, ठीक है, फिल्टर के पास। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो है हमको कुछ रीडिंग दोस्तों देखने को मिल रहा है, ठीक है। दोस्तों देखिए एक साइड से हमको जो है रीडिंग देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि दोस्तों हमारा जो है डायोड में कुछ ना कुछ शॉर्टिंग है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जो है चलिए मैं एक बार जो है चेक कर लेता हूँ। दोस्तों देखिए ये हमारा जो है शॉर्ट नहीं है, ठीक है, ये वाला डायोड। दोस्तों देखिए दूसरा वाला जो है डायोड हमारा जो दोस्तों शॉर्ट दिखा रहा है, देखिए दोनों साइड से, ठीक है। और दोस्तों देखिए तीसरा वाला भी डायोड हमारे जो है शॉर्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। देखिए अब दोस्तों लास्ट वाला जो है डायोड को चलिए एक बार जो है चेक कर लेता हूँ। दोस्तों देखिए ये हमारा जो है सही है, ठीक है, लास्ट वाला जो है डायोड। तो दोस्तों हमारा जो है देखिए ये जो बीच में दोस्तों दो डायोड लगा है, ये दोनों डायोड दोस्तों हमको जो है यहाँ पे शॉर्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे भी दोस्तों मैं जो है चेक करा देता हूँ आपको। दोस्तों मल्टीमीटर पे फॉलो कीजिए, सेवन ओम का दोस्तों रीडिंग हमको जो है देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस दोनों डायोड को जो है मैं निकालता हूँ और दोस्तों उसके बाद जो है चेक करते हैं आगे हमारा जो है शॉर्टिंग है कि नहीं है, ठीक है। दोस्तों ये जो है दोनों डायोड को जो है मैं चेंज नहीं करूँगा दोस्तों, चारों डायोड को मैं जो है नया लगाऊंगा। दोस्तों देखिए मेरे पास सेम I N चार हज़ार का दोस्तों डायोड है नया। तो चलिए दोस्तों इसको जो है ओपन करता हूँ और दोस्तों ये जो है डायोड को लगाने के बाद दोस्तों आप लोग को जो है दिखाता हूँ, ठीक है।
दोस्तों अब यहाँ पे देखिए मैं दोस्तों इसका जो है नया वाला जो है डायोड इसमें दोस्तों लगा चुका हूँ। दोस्तों देखिए ये जो है चार डायोड इसमें दोस्तों पहले से जो है लगा हुआ था, ठीक है। अब चलिए दोस्तों इसमें जो है फ्यूज हमारा जो है ख़राब था, तो दोस्तों फ्यूज को जो है मैं नया वाला जो है लगा देता हूँ। देखिए दोस्तों नया वाला जो है फ्यूज है मेरे पास। तो दोस्तों चलिए मैं जो है इसमें फ्यूज भी लगा दिया, ठीक है। अब दोस्तों इसमें जो है आगे जो है शॉर्टिंग चेक करेंगे, ठीक है। हमारा दोस्तों इस टर्मिनल पे हमको जो है शॉर्टिंग देखने को मिल रहा है कि दोस्तों इन दोनों टर्मिनल पे, ठीक है। तो चलिए एक बार जो है शॉर्टिंग जो है चेक कर लेते हैं। दोस्तों देखिए मल्टीमीटर को मैं जो है बजर रेंज पे दोस्तों सेट करके रखा हूँ, देखिए। अब चलिए दोस्तों यहाँ से जो है मैं चेक कर लेता हूँ। दोस्तों देखिए ये वाला टर्मिनल और दोस्तों ये वाला टर्मिनल पे हमको जो है शॉर्टिंग देखने को मिल रहा था। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमको जो है अठहत्तर ओम का दोस्तों शॉर्टिंग देखने को मिल रहा है, ठीक है, अठहत्तर ओम का। इसका मतलब है कि दोस्तों आगे हमारा जो है शॉर्टिंग है इसमें, ठीक है। दोस्तों चलिए यहाँ पे जो है चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर भी देखिए एक हज़ार चौरासी ओम का दोस्तों हमको जो है शॉर्टिंग देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि दोस्तों हमारा जो है ये वाला भी दोस्तों हमारा जो है शॉर्ट हो सकता है और दोस्तों हमारा जो है आईसी भी दोस्तों यहाँ पे जो है शॉर्ट हो सकता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों एक बार जो है इसको जो है मैं चेक कर लेता हूँ, उसके बाद दोस्तों आप लोग को जो है दिखाता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है आप फॉलो कीजिए। दोस्तों देखिए ये वाला जो है मैं सप्लाई को दोस्तों एक ट्रांसफार्मर से जो है बना के निकाला हूँ, ठीक है। तो उस कंडीशन में दोस्तों ये जो है हमको रीडिंग दोस्तों हमारा जो है ट्रांसफार्मर में दोस्तों जो कॉइल है उसका दोस्तों रीडिंग यहाँ पे जो है शो हो रहा है, ठीक है। ये दोस्तों कोई शॉर्टिंग नहीं है यहाँ पे। दोस्तों चलिए एक बार जो है मैं आपको चेक करा के दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देखिए, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों फॉलो कीजिए। दोस्तों देखिए अठहत्तर ओम का दोस्तों यहाँ पे जो है रीडिंग शो हो रहा है। दोस्तों ये हमारा जो है ट्रांसफार्मर का दोस्तों कॉइल को जो है शो कर रहा है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों इस वाले जो है सप्लाई को मैंने जो है ट्रांसफार्मर से जो है बना के रखा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसमें जो है पावर देते हैं और दोस्तों चेक करते हैं। हमारा दोस्तों ये यहाँ पे दोस्तों हमारे को जो है शॉर्टिंग देखने को नहीं मिला, ठीक है, मैंने जो है चेक कर लिया है। तो दोस्तों मल्टीमीटर को हमको जो है डीसी रेंज पे दोस्तों रखना है। तो दोस्तों देखिए मैं जो है 200 डीसी रेंज पे दोस्तों इसको जो है सेट कर दिया हूँ। अब चलिए इसमें जो है पावर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए इसमें जो है मैं पावर दे दिया हूँ और दोस्तों देखिए डीसी रेंज पे दोस्तों मैंने जो है सेट किया हुआ हूँ। अब चलिए दोस्तों हम जो है आउटपुट वोल्टेज यहाँ पे जो है चेक करेंगे। तो दोस्तों एक प्रॉक्स को हमको जो है ग्राउंड करना है। तो दोस्तों देखिए ये वाला जो है टर्मिनल हमारा जो है ग्राउंड है। अब दोस्तों यहाँ पे जो फॉलो कीजिएगा, ठीक है। दोस्तों देखिए ये जो है लास्ट टर्मिनल हमको जो है दोस्तों फाइव वोल्ट देता है। दोस्तों मल्टीमीटर पे फॉलो कीजिए, फाइव वोल्ट हमको दोस्तों प्रॉपर यहाँ पे जो है मिल रहा है, ठीक है। ये देखिए और दोस्तों दूसरा वाला जो है हमको जो है ग्राउंड है। और दोस्तों देखिए ये वाला हमको जो है बारह वोल्टेज देता है। दोस्तों देखिए बारह वोल्टेज ये जो है प्रॉपर है, ठीक है। और दोस्तों ये वाला जो है टर्मिनल देखिए पंद्रह वोल्टेज, दोस्तों ये भी हमारा जो है प्रॉपर है। और दोस्तों ये जो है बाईस वोल्टेज, दोस्तों देखिए ये भी हमको जो है बीस वोल्टेज प्रॉपर दोस्तों देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए ये वाला हमको जो है फाइव वोल्ट का है दोस्तों, ये भी देखिए दोस्तों हमको जो है मतलब सारा वोल्टेज दोस्तों इसमें जो है प्रॉपर मिल चुका है, ठीक है। दोस्तों ये जो है शॉर्टिंग जो मैं जो है दिखा रहा था अठहत्तर ओम्स का, दोस्तों ये हमको जो है ट्रांसफार्मर का दोस्तों कॉइल है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देखिए अगर मैं इसको जो है शॉर्टिंग करता हूँ तो दोस्तों देखिए यहाँ पे जो है हमको स्पार्क दोस्तों देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये हमारा जो है प्रॉपर सेट जो है ओके हो चुका है। चलिए दोस्तों इसको जो है जो हमारा जो है मदरबोर्ड है दोस्तों उसमें जो है लगा के देखते हैं हमारा जो है डीटीएच दोस्तों ऑन होता है कि नहीं होता है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैं इसको जो है यहाँ पे लगा दिया हूँ, ठीक है। चलिए इसमें दोस्तों पावर देते हैं। दोस्तों देखिए मैं वहाँ पे जो है पावर दे दिया हूँ, ठीक है। और दोस्तों देखिए यहाँ पे हमको दोस्तों तीस नंबर देखने को मिल रहा है, ठीक है। हम हमारा इसका मतलब है कि दोस्तों देखिए यहाँ पे जो है नंबर भी हमारा जो है चेंज हो रहा है, देखिए देखिए दोस्तों यहाँ से जो है कम भी हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब है कि दोस्तों हमारा जो है प्रॉपर वोल्टेज दोस्तों बन चुका है और हमारा दोस्तों ये डीटीएच दोस्तों ओके हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों आपको जो है मैं एक बात बताना चाहूँगा। दोस्तों देखिए मेरे पास एक कार्ड है, ठीक है। दोस्तों मेरे पास ये वाला जो है बोर्ड नया है, ठीक है, नया तीन चार मैं जो है रखा हूँ, लेकिन दोस्तों मैं चाहूँ तो इसको जो है सीधा चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन दोस्तों रिपेयरिंग करना और दोस्तों चेंज करने में बहुत ज़्यादा अंतर है, ठीक है। अगर आप जो है इन चीज़ों के बारे में नहीं जानोगे तो दोस्तों आप जो है एक इलेक्ट्रीशियन नहीं बन सकते, ठीक है। तो दोस्तों इसमें जो है क्या कंपोनेंट लगा है दोस्तों उसके बारे में जो है जानकारी होना आपको जो है बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप भी एक dd free dish का दोस्तों कार्ड को स्टेप बाय स्टेप दोस्तों रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों वीडियो जो है आपको कैसा लगा कमेंट जरूर करना और दोस्तों नए हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।